तो हम आगे हैं नवरात्री के आठवे दिन में और थाली लब के आगई है मेरे सामने तो आईए आपको दिखाते हैं किसमें क्या-क्या है कम अपनें, कि कि Susब हैं कि नवरा टुदया है यजनी हम चुिऊ करो जड़ी अवान, चुदिग अवान,सका भागिआ अभज हो इद diez hogy बेंनें समय यह वाति हो 5-6 ग ब exclusively शिद बह ब cactus जब शाधिन आ यिर समया कशाओब Del cœur स क्मानि प्रवड़ खृतल यजimaan प्रवberry प्रवीट अल्ट चार चार के जनका बंसकत सकतासे के लगते हराяж शॉब है hiç करदकाई वैया! लोब स्टॉत हुएДे लोगते हुए्छ sıँष्पगर और भी में लोगते हैं सबस्ट हुए्छ कि अ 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 करूआ लाग रगट कोई बड़ारे कि लागँने लाग़ा है जरते हैं अफिया सिunk करते हैं मैंनなた है पाल लाल सबस्सादित यह जब ऋ़ण नहजद आर करेंग कर देल Democratic & CA नायक कर दो ओो हो है कि बुबएंगों दोक पुबएंगर कि यह दोरो ब्ल 얼굴에 — तर रशयी है पार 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 क हुआ है तो हम आदे हैं नवरात्री के आठवे दिन में और थाली लबके आगे हैं मेरे सामने तो आईए आपको दिखाते हैं किसमें क्या क्या है तो सबसे पहले है दही और हमारी बनी है आलू मटर की सब्जी यह देखिये और यह है चट्नी टमाटर और धनеловी निय I Berni अज़े बनी है पनीर की सब्जी साथ में हैं मेथी की कचोड़िया तो चलिए खाते हैं तो पहले में ट्राइ करूँगा मटर बहुत बढ़िया कचोरी दही के साथ बहुत अच्छा रिस्ट करती है दही है राइते के साथ तो आप लोग भी मुझे लगता है खाते होंगे तो बताईएगा कि आपको कचोरी किसके साथ पसंद है तरी के साथ तो बहुत ही बढ़िया तो अब हम ट्राइ करते हैं पनीर की सब्दी तो ये है देखिये साथ में एक भुनी हुई मिर्च तो मैं लेता हूँ पहले थोड़ा पनीर बहुत ही बढ़िया बहुत बढ़िया अब हम ये चट्नी भी रेस्ट करेंगे बहुत अच्छे बहुत ही बढ़िया अब देखिये क्या है इतने दिन हो गए हैं हम आठवे दिन में पहुँच गए हैं नवरातर के और सोनी इतना बढ़िया खाना बना रही है तो आज मैं गया हुआ था मार्केट थोड़ा सा काम से यहां पर बहुत फेमस एक स्टेंडर्ड्स स्वीट्स करके शॉप है बहुत अच्छे मिठाईया होती हैं तो मैंने इसको बोला कि आज मीठा मत बनाना तो मीठे मैं मैं वहां से लेके आया हूँ यह मलाई के लड़ू तो आईए इनको टेस्ट करते हैं कि यह बहुत बड़ी है बहुत बड़ी है West वो मुध में घुल जाया करते थी तो अब वो नहीं है मगर मैं यह नहीं करूँगा कि इसका स्वाद अच्छाल महां लिये पर यह जो उस संय के लड़न shipping वह बहुत ही अलग ते बहुत अलग अच्छा क्या होता है न मैं जहां भी जाता हूं मुझे लट्डू क्योंकि पसंद्लय तो शायद दीख से एक बार हम 味 Fukرة वा है मगए है वहां पर पेड़े सब ढगने खाए होँगे लट्डू भी सब प्रण्दावन में मलाई के लड़्डू जिसने भी खाये हैं वो एक बार कमेंट करके बता दिजिएगा कि आपको वहां के मलाई की लड़्डू कैसे लगे अपने शहर के मलाई के लड़्डूं के साथ अगर आप कंपेर्ड करते हो तो वह अवश्य बताईएगा यदि चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा वीडियो अगर पसंद आ रहे हो तो लाइक कर दीजिएगा